तो C3 Cycle तभी चलती है जब ये कौन सी एक्टिविटी शो करे, कार्बोक्सिलेज एक्टिविटी। पहला स्टेबल प्रोडक्ट तीन कार्बन का बनता है, इसीलिए साइकिल को हम क्या बोलते हैं, C3 Cycle या C3 pathway. ये तुम्हारी ऊपर वाली एपिडर्मिस है, ये तुम्हारी नीचे वाली एपिडर्मिस है। यहाँ पर तुम्हें जो गैप्स दिखाई दे रहे हैं, गैप्स किसके हैं बच्चों, स्टोमेटा के। ये भी एक रीजन है कि बंडल सेल की जो एफिशिएंसी होती है वो थोड़ी ज्यादा होती है as compare to the mesophyll. एक प्लांट के अंदर जितने भी प्लांट सेल होंगे सारे प्लाज्मोडेस्माटा से कनेक्टेड होंगे। ऑक्सैलो एसिटिक एसिड को कन्वर्ट कराने के लिए मैलिक एसिड और aspartic.
Hello students, welcome back to the Raftaar series. और आज हम कवर करेंगे बच्चों lecture number 5 of chapter photosynthesis in higher plants. बच्चों हमने कल स्टार्ट किया था कि how glucose gets formed with the help of which pathway, C3 pathway. तो थोड़ा सा रिवाइज करते हैं बच्चों C3 pathway, so that जब हम C4 पढ़े तो you can easily make a comparison between a C3 pathway and a C4 pathway. तो हमने जब C3 pathway पढ़ा था बच्चों, तो जिस भी प्लांट्स में ये पाथवे चलता है, देखो कंफ्यूज नहीं होना है, वैसे तो हर प्लांट्स में ये साइकिल या पाथवे चलता है, है ना, बट हम अभी उन प्लांट्स के बारे में जिक्र इसलिए नहीं कर रहे हैं, वाई? Because अभी हमने उन प्लांट्स के बारे में नहीं पढ़ रखा है। तो अभी हम मान करके चल रहे हैं बच्चों कि C3 Cycle सारे प्लांट्स में चलता है, बट हमने कल क्या पढ़ा था, C3 plants को लेकर के पढ़ा था, है ना। तो जब हमने C3 plants के अंदर C3 pathway पढ़ा था तो क्या पढ़ा था, कौन से सेल, सेल में ये C3 Cycle चलती है, मीजोफिल सेल में चलती है। C3 plants की पत्ती में तो चलती है, पत्ती की सेल को क्या बोलते हैं, मीजोफिल सेल। अच्छा, सेल है तो किसी एक पर्टिकुलर ऑर्गेनेल में ये होता होगा, तो कौन से ऑर्गेनेल में होता है, क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट भी बहुत बड़ा है, बहुत सारे कंपार्टमेंट है, तो कौन से कंपार्टमेंट में चलता होगा, स्ट्रोमा में। एंजाइम कौन सी होती है बच्चों, main enzyme rubisco, but rubisco का दो नेचर होता है, एक ऑक्सीजन के साथ बाइंड करवाना और एक CO2 के साथ बाइंड करवाना। तो हमने पढ़ा था बच्चों C3 Cycle तभी चलती है जब ये कौन सी एक्टिविटी शो करे, कार्बोक्सिलेज एक्टिविटी, क्योंकि अगर ये ऑक्सीजन के साथ बाइंड कर जाएगा तो एक वेस्टफुल प्रोसेस शुरू हो जाता है, that is called as photo respiration. और जो हमने देखा था उस दौरान कोई भी ग्लूकोज फॉर्मेशन नहीं होता है। और क्या पढ़ा था हमने कि यहाँ का जो CO2 acceptor है, ये कौन से CO2 acceptor की बात कर रहे हैं बच्चों, ये कौन से CO2 acceptor की बात कर रहे हैं, एटमॉस्फेरिक CO2 acceptor. वो कौन होता है, 5 कार्बन का कीटो शुगर, जिसका नाम क्या होता है, RUBP, ठीक है। RUBP का C3 Cycle में कार्बोक्सिलेशन होता है, फोटो रेस्पिरेशन में ऑक्सीजनेशन होता है, that is the difference. उसके बाद यहां पर पहला प्रोडक्ट कैसा बना था, 3 कार्बन कंपाउंड, और उस 3 कार्बन कंपाउंड का नाम क्या था, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड या फॉस्फोग्लिसरेट। क्योंकि पहला स्टेबल प्रोडक्ट 3 कार्बन का बनता है, इसीलिए साइकिल को हम क्या बोलते हैं, C3 Cycle या C3 pathway. बच्चों ध्यान रखना है, ठीक है, हम उन प्लांट्स में, क्योंकि हर प्लांट photosynthesis तो करता है यार, हर प्लांट photosynthesis करेगा, जब भी प्लांट photosynthesis करेगा उसमें प्रोडक्ट किस हिसाब का बन रहा है उस हिसाब के वो प्लांट कहलाएंगे। अब इनको C3 plant क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि इसमें जो पहला प्रोडक्ट बन रहा है वो तीन कार्बन का बन रहा होगा, that is PGA, ठीक है, that is PGA। अब आओ चलते हैं बच्चों नेक्स्ट वाला पाथवे पढ़ने के लिए, that is C4 pathway, that is C4 pathway. अच्छा एक और चीज है, हमने जब C3 Cycle पढ़ा था तो एक कार्बन डाइऑक्साइड के लिए कितने एटीपी और एनएडीपीएच खर्च हुए थे? तीन एटीपी, दो एनएडीपीएच। तो एक कार्बन डाइऑक्साइड से ग्लूकोज तो बनता नहीं है, कितने से बनता है? छह कार्बन डाइऑक्साइड से, ठीक है। तो उसके लिए कितना हो जाएगा? अठारह एटीपी एंड बारह एनएडीपीएच। तो आज हम देखेंगे जब C4 Cycle चलता है C4 plants के अंदर तो उसमें कितने एटीपी और एनएडीपीएच खर्च होते हैं। अच्छा यार, तुम सोच रहे होगे कि मैम हमने तो पढ़ा था कि C3 Cycle वो प्रोसेस होता है जो ग्लूकोज बनाता है, तो फिर C4 plant की जरूरत ही क्यों है, मतलब C4 Cycle की जरूरत क्यों है? तो उसका भी डिस्कशन करेंगे बच्चों। तो उसके लिए हम सबसे पहले हमें पढ़ना होगा C4 Cycle और what you can call it to be, you can call it C4 pathway, ठीक है। जैसे उसका नाम कैल्विन साइकिल था, इसका नाम हैच एंड स्लैक पाथवे है, क्योंकि ये जो दो साइंटिस्ट है ना, इन्होंने इसके बारे में बताया था। एक साइंटिस्ट थे हैच और दूसरे कौन है? स्लैक। ये दोनों क्या है बच्चों? ये दोनों साइंटिस्ट के नाम है, नेम ऑफ साइंटिस्ट, ठीक है। इसीलिए उनके नाम पर क्या हो गया, इनके पाथवे का नाम। C3 जो साइकिल है ना, वो कौन से प्लांट में चलती है? C3 plants में। और C3 plants कहां पर मिलते हैं बच्चों? टेम्परेट एरियाज में। कहां पर मिलते हैं? टेम्परेट एरियाज में, जहां पर टेम्परेचर ठंडा होता है बच्चों, ज्योग्राफी में पढ़ा होगा। जो C4 plants होते हैं ना, C4 pathway कहां चलता है? C4 pathway occur in C4 plants. और तुम्हें ये C4 plants कहां पर दिखाई देंगे? C4 plants मिलते हैं, they are adapted to, they are adapted to, NCERT line है, ड्राई, ड्राई ट्रॉपिकल एरियाज। और आपको पता है बच्चों, ट्रॉपिक्स में सर्दी तो आती ही नहीं कभी। ट्रॉपिक जो, अ, कंट्रीज हैं, ट्रॉपिक जो एरिया है हमारे इंडिया का भी, ये जो साउथ वाला हिस्सा है, उसमें तुम कहाँ देखते हो, एक ही हिसाब का तो वेदर होता है। अभी भी चले जाओ तुम, हम जैकेट्स वगैरह थोड़ी लेकर के जाते हैं फिर गो टू गोवा, है ना। Why? Because that is a tropical, that is a coastal area. वहां पर तुम्हें एक तरीके का मौसम और गर्मी ज्यादा मिलेगा, है ना। तो ट्रॉपिक्स में याद रखना है गर्मी ज्यादा होती है। तो ये प्लांट्स जनरली तुम्हें ज्यादा टेम्परेचर वाले हिस्से में दिखाई देते हैं। और इन प्लांट्स में क्या चलता है? सी फोर पाथवे चलता है, ठीक है। अच्छा, तुम नाम से तो बता ही सकते हो इनको सी फोर इसलिए बोला गया होगा क्योंकि यहाँ पर जो पहला प्रोडक्ट बनता होगा बच्चों उसके पास कितना कार्बन होता होगा? चार कार्बन होता होगा। तो क्यों ना ये सारा कुछ लिख लेते हैं। देखो सबसे पहले हम लिखेंगे कि यहाँ पर एक स्पेशल इन प्लांट्स में दीज प्लांट्स ऐसे लिखते हैं, रुको पहले तो इनका एग्जाम्पल लिख लेते हैं, है ना। पहले इन सी फोर प्लांट्स का एग्जाम्पल लिख लेते हैं। तो हमारी एनसीईआरटी में जो एग्जाम्पल है हम उसी पर जाएँगे। शुगर केन लिखा हुआ है, एक शोरगम लिखा हुआ है, और क्या लिखा हुआ है बच्चों? मेज लिखा हुआ है। ये सारे के सारे कैसे प्लांट्स हैं? ये सारे के सारे सी फोर प्लांट्स हैं। क्यों? क्योंकि इनमें क्या चलती है? सी फोर Cycle या सी फोर पाथवे, ठीक है। अब क्या पढ़ना है तुम्हें बच्चों? ये जो प्लांट्स होते हैं ना, ये प्लांट्स, एक सेकेंड, हाँ, ये जो प्लांट्स होते हैं they have a presence of, they have a presence of special anatomy. Special कब बोला जाता है यार? जो इनके पास दिखे और किसी के पास नहीं। और उस स्पेशल एनाटॉमी का नाम क्या है? उस स्पेशल एनाटॉमी का नाम है क्रांस एनाटॉमी। क्या नाम है बच्चों? क्रांस एनाटॉमी। ध्यान से सुनते रहना। क्रांस का मतलब क्या होता है? क्रांस का मतलब होता है रिथ। ये ग्रीक वर्ड है बच्चों, which means, which means wreath. अब तुम सोच रहे होगे कि मैम इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब क्या होता है? It means covering. अगर लेटरल मीनिंग मैं तुम्हें बताऊँ तो इसका मतलब होता है कवरिंग। अब यहाँ पर इसका क्या लेना देना है, ठीक है, देखो ध्यान से सुनना। इसके लिए मैं आपको एक डायग्राम दिखाना चाहती हूँ, जस्ट अ सेकेंड। हाँ ये देखो, ध्यान से सुनना मेरे बच्चों, इसको थोड़ा साइड में करते हैं। ये हमारी एक पत्ती है, ये पत्ती किसकी है बच्चों? सी फोर प्लांट की लीफ है। ध्यान से सुनते रहना, ये सी फोर प्लांट की लीफ है। तो हमें पता है बच्चों, एनाटॉमी में पढ़ते हैं हम, जब हम लीफ लेते हैं तो उसके दो एपिडर्मिस होते हैं, जो ऊपर दिखाई दे वो अपर एपिडर्मिस, जो नीचे दिखाई दे that is a lower epidermis, है ना। लीफ खुद इतनी पतली है, बट हमने अगर इतना सा सेक्शन काट करके माइक्रोस्कोप के अंदर देखा तो हमें ऐसा हिस्सा दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये तुम्हारी ऊपर वाली एपिडर्मिस है, ये तुम्हारी नीचे वाली एपिडर्मिस है। यहाँ पर तुम्हें जो गैप्स दिखाई दे रहे हैं, गैप्स किसके हैं बच्चों? स्टोमेटा के, जिसके थ्रू क्या होता है? गैशियस एक्सचेंज होता है, और इसी स्टोमेटा के थ्रू सी ओ टू अंदर जाता है, और इसी सी ओ टू को अंदर लेने प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? फिक्सेशन या कार्बोक्सिलेशन। नॉर्मल सी चीज है। अब देखो how this anatomy it is different from the anatomy of C three plants. कैसे? देखो यहाँ पर ये देखो, ये अंदर वाला हिस्सा क्या है बच्चों, ये अंदर वाला हिस्सा है वैस्कुलर बंडल। जैसे ये देखो, हम इसको ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, ये क्या है बच्चों, वैस्कुलर बंडल। वैस्कुलर बंडल में हमारे क्या आते हैं, वैस्कुलर बंडल में हमारे आते हैं, ये क्या है वैस्कुलर बंडल, कलर दिखाई नहीं दे रहा होगा, let me change the colour, vascular bundle. तो ये तो नाइन्थ क्लास से हमें पता है बच्चों, वैस्कुलर बंडल हम जब पढ़ते हैं तो उसमें क्या आता है, जाइलम एंड फ्लोएम, ठीक है। बीच में प्रेजेंट है वैस्कुलर बंडल। देखो तुम्हें ये जो दिखा रहे हैं this is vascular bundle. Vascular bundle को सराउंड कर रही है एक सेल, ठीक है, सराउंड कर रही है एक सेल। उस सेल का नाम क्या है, उस सेल का नाम है बच्चों बंडल शीट सेल। अच्छा, शीट का मतलब क्या होता है, शीट का मतलब होता है कवरिंग, ठीक है। और ये किसको कवर कर रहा है, वैस्कुलर बंडल को कवर कर रहा है, इसलिए ऐसी सेल को क्या बोल रहे हैं, बंडल शीट सेल। और आप देख सकते हो ये कितने कॉम्पैक्टली पैक्ड है, एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है, इतने ज्यादा टाइटली पैक्ड होते हैं कि कोई इंटरसेलुलर स्पेसेस नहीं होती है, और कोई स्पेसेस नहीं होती है तो गैसेस का एक्सचेंज भी प्रॉपरली नहीं होता। इसीलिए एनसीईआरटी ने एक और लाइन लिखी हुई, सब कुछ लिखवाएँगे, that they are impervious to gases, मतलब गैसेस पास नहीं हो सकती, ठीक है। और एक ऐसा नहीं एक ही लेयर है, एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है that they are present in several layers. तो ये मैंने सारी क्या बना दी है, ये सारी बंडल शीट सेल्स की क्या बना दी है, सेवरल, सेवरल मतलब सेवरल लेयर्स हो सकते हैं, हमने यहाँ पर दो ही लेयर बनाई है। तो एक चीज देखो ना यार, bundle sheath cell vascular bundle को कवर कर रहे हैं, एक कवरिंग की, ठीक है। इसको कैसे ड्रॉ नहीं कर सकते, ये हमारा ये वैस्कुलर बंडल है, वैस्कुलर बंडल को किसने सराउंड किया, वैस्कुलर बंडल को सराउंड किया बंडल शीट सेल की एक लेयर ने, उसके बाद फिर से एक बंडल शीट सेल की एक लेयर लगी हुई है। तो जब कोई चीज कवर करती है, अरेंजमेंट इसका कवरिंग के फॉर्म में होता है, वो भी कंसेंट्रिक अरेंजमेंट, ऐसी अरेंजमेंट को हम क्रांस एनाटॉमी बोलते हैं। और ये क्रांस एनाटॉमी स्पेशल फीचर है सी फोर प्लांट्स का, क्योंकि ये एनाटॉमी तुम्हें और कहीं दिखाई नहीं देगी बच्चों। तो अगर कभी स्कूल में एग्जामिनर आया, कभी आपसे नॉर्मली ऐसे पूछ लिया जाए, आपको दो लीफ दे दिया जाए, आपको ये ना बताया जाए कि उसमें कौन सी लीफ सी थ्री की है, कौन सी लीफ सी फोर की है, तो आप कैसे पहचानोगे? दोनों लीफ को काटो, जैसे यहाँ पर काटा है ना, काट करके माइक्रोस्कोप के अंदर देखो, अगर तुम्हें इस तरीके का अरेंजमेंट दिखाई दे रहा है, that means वो कौन सा प्लांट है, वो किसकी लीफ है, सी फोर की। अगर ऐसा अरेंजमेंट नहीं दिखाई दे रहा, क्रांस एनाटॉमी नहीं दिखाई दे रही, तो किसका होगा, सी थ्री का होगा, सिंपल, ठीक है। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करने के लिए एक और डायग्राम है हमारे पास, क्योंकि वहां पर लॉन्गिट्यूडनली थ्री डी वर्जन दिखा रहा था, यहाँ पर टू डी वर्जन है। तो देखो यहाँ पर अपर और लोअर एपिडर्मिस है, बीच में ये तुम्हारा क्या है, बीच में हमारा वैस्कुलर बंडल है जाइलम और फ्लोएम का। इस बंडल को ये सारे सेल्स क्या कर रहे हैं बच्चों, सराउंड करके रख रहे हैं, तो हम उसको क्या बोलते हैं, सेल्स ऑफ बंडल शीट, या हम बोलते हैं बंडल शीट सेल्स। इनके अराउंड देखो कौन है, इनके अराउंड क्या होगा बच्चों, मीजोफिल सेल्स, ठीक है। सो ये है हमारी क्रांस एनाटॉमी, ये हमारी है क्रांस, क्रांस एनाटॉमी। तो हम इसको डिफाइन भी कर सकते हैं बच्चों, चलो डिफाइन करते हैं क्रांस एनाटॉमी को। That what is Kranz anatomy? Kranz anatomy में जो बंडल शीट सेल होते हैं, bundle sheath cell surrounds, surrounds या लिख सकते हो कवर, लिख सकते हो cover vascular bundles, vascular bundles in specific manner और you can say specific arrangement, और इसी स्पेसिफिक अरेंजमेंट को we call it to be a Kranz anatomy. ठीक है बच्चों, तो हमने देखा यार कि यहाँ पर दो सेल्स इन्वॉल्व हैं, ठीक है, क्योंकि सी फोर के पास कौन से सेल हैं, दो cell, mesophyll cell and bundle sheath cell. तो थोड़ा इस पे नजर मारते हैं यार, मीजोफिल सेल और बंडल शीट सेल पे थोड़ा नजर मारते हैं, ठीक है। ये दोनों सेल हमने देखा पत्तियों की सेल है, ठीक है। तो देखो एक मीजोफिल सेल है, एक बंडल शीट सेल है। इसको बंडल शीट क्यों बोला, क्योंकि वैस्कुलर बंडल को सराउंड करती है। अब ये दोनों सेल किसकी हैं, लीफ की सेल है, तो ऑब्वियसली इनके पास क्लोरोप्लास्ट होगा। तो देखो ये एक सेल बनाया हुआ है और सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट है, ये भी सेल बनाया हुआ है, सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट है, बट इन दोनों के क्लोरोप्लास्ट में फर्क है। फर्क क्या है, यहाँ ये क्या है बच्चों, ये क्या है, ये है क्लोरोप्लास्ट, ये भी क्या है, ये भी है क्लोरोप्लास्ट। ध्यान से सुनते जाना बच्चों, तभी समझ में आएगा। और ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर ये सारे जो स्टैक स्ट्रक्चर हैं, एक स्टैक को थैलाकॉइड बोलते हैं और ओवरऑल स्टैक को ग्रैना बोलते हैं। तो यहाँ पर तुम्हें ग्रैना दिखाई दे रहा है, तो ऐसे क्लोरोप्लास्ट को जहाँ पर ग्रैना दिखाई दे हम उसको ग्रैनल क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है, सिर्फ इंडिविजुअली थैलाकॉइड्स प्रेजेंट है, इनकी स्टैकिंग नहीं हो रखी, एक के ऊपर एक चिपके हुए नहीं है। दैट मीन्स यहाँ पर ग्रैना नहीं है। तो हम ऐसे क्लोरोप्लास्ट को क्या बोलते हैं, ऐसे क्लोरोप्लास्ट को ए ग्रैनल क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, ए ग्रैनल क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। अब फर्क कहाँ आ जाएगा यार इसमें, फर्क इस सेंस में आ जाएगा क्योंकि हमें पता है ग्रैना होगा तो यहाँ पर पी एस वन भी होगा और दो थैलाकोइड में दबे हुए कौन होते हैं, पी एस टू होते हैं।
तो यहाँ पर अगर PS2 चलेगा बच्चों तो we know that PS2 ATP भी बना देता है, NADPH भी बना देता है और ऑक्सीजन भी बना देता है। PS1 अगर अकेला इन्वॉल्व है तो ये सिर्फ साइक्लिक कराएगा, PS2 PS1 non cyclic भी करा सकते हैं। तो मीजोफिल सेल में बच्चों साइक्लिक भी चल सकती है क्योंकि PS1 है, नॉन साइक्लिक भी चल सकती है क्योंकि PS1 PS2 दोनों है। नॉन साइक्लिक चलेगा तो तुम्हें ATP, NADPH, oxygen तीनों मिलेगा, सिर्फ साइक्लिक चलेगी तो एटीपी भी मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सिर्फ थैलाकॉइड है, स्टैकिंग नहीं है। हमें पता है PS2 दो थैलाकॉइड के बीच में ही मिलते हैं, मैंने बता रखा है एप्रेस हिस्से में मिलते हैं। यहाँ पर तो वो दबा हुआ हिस्सा है ही नहीं, that means यहाँ पर PS2, PS2 क्या होता है बच्चों, एब्सेंट होता है। PS2 क्या होता है, एब्सेंट होता है। यहाँ पर सिर्फ क्या मिलेगा, PS1, PS1। और अगर सिर्फ PS1 मिलेगा बच्चों तो यहाँ पर सिर्फ साइक्लिक चलेगी, और अगर सिर्फ साइक्लिक चलेगी तो सिर्फ और सिर्फ एटीपी बनेगा, ना NADPH बनेगा ना ऑक्सीजन बनेगा। ठीक है, ना NADPH बनेगा ना ऑक्सीजन बनेगा। तो ये डिफरेंस है दो तरीके के सेल में, वो सेल जो लीफ के अंदर है और ये लीफ किसकी है, C4 plant की है, है ना। तो हम इन डिफरेंसेस को लिख सकते हैं बच्चों। हाँ, और एक डिफरेंस है, यहाँ पर जानबूझ के मैंने जो इसकी वॉल है, ये जो वॉल है थोड़ी मोटी दिखाई है, because इसकी जो वॉल होती है बच्चों थोड़ी थिक होती है। यहाँ पर अगर तुम कंपेयर करोगे तो इसकी वॉल जानबूझ के मैंने थिन दिखाई है, ये भी एक डिफरेंस है। इसको कंपैरेटिवली थोड़ा बड़ा बनाया है क्योंकि बंडल शीथ सेल का साइज लार्ज होता है, इसका जो साइज है तुम चाहो तो और छोटा बना लो सो that difference तुम्हें कंपेयर करने में इजी हो जाए। बंडल शीथ सेल में ज्यादा क्लोरोप्लास्ट के नंबर होते हैं, क्लोरोप्लास्ट नंबर, अभी सब डिफरेंस के फॉर्म में लिखेंगे बच्चों। क्लोरोप्लास्ट का जो नंबर है वो ज्यादा होता है यहाँ पर as compare to the bundle sheath cell, chloroplast का नंबर कम होता है। ये भी एक रीजन है कि बंडल सेल की जो एफिशिएंसी होती है वो थोड़ी ज्यादा होती है as compare to the mesophyll cell. Compare कर रहे हैं, रिलेट कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि खराब है, ठीक है। तो कंपेयर करके हमें क्या-क्या मिला यार वो लिखते हैं कि जो C4 plants है उनके पास दो टाइप्स ऑफ लीफ नहीं, सॉरी, दो टाइप्स ऑफ क्या होता है बच्चों, दो टाइप्स ऑफ सेल होता है। और इन सेल की अपनी एक एनाटॉमी होती है जिसपे हमने डिस्कस कर लिया है, that is a Kranz anatomy. फिर हमने क्या देखा बच्चों कि मीजोफिल सेल में जो क्लोरोप्लास्ट है वो कैसा है, ग्रैनल क्लोरोप्लास्ट।
तो ग्रैनल क्लोरोप्लास्ट होने की वजह से ग्रैना है, तो ग्रैना होने की वजह से PS1 और PS2 दोनों प्रेजेंट है। PS1 के प्रेजेंस से एटीपी फॉर्मेशन हो रही है और PS2 की वजह से एटीपी फॉर्मेशन हो रही है, साथ ही साथ एनएडीपीएच फॉर्मेशन हो रही है और साथ ही साथ ऑक्सीजन भी बन रहा है। PS1 के होने से साइक्लिक भी चल सकती है और PS2 होने की वजह से नॉन साइक्लिक भी हो सकती है। नॉन साइक्लिक फोटो फॉस्फोराइलेशन, फॉस्फोराइलेशन। इसका जो सेल वॉल था कैसा था? थिन सेल वॉल, ठीक है। यहां पर अगर बंडल शीथ सेल की बात करें बच्चों, तो यहां पर हमने देखा एक ग्रैनल क्लोरोप्लास्ट है, ठीक है, और PS1 सिर्फ प्रेजेंट होता है, PS2 absent होता है। ध्यान से सुनते रहना, क्योंकि PS2 absent होता है, no oxygen, ATP and NADPH formed, ठीक है। PS1 होता है ओनली एटीपी फॉर्म्ड। ये एटीपी किससे आ रही है? ये एटीपी किससे आ रही होगी? साइक्लिक वाले से, क्योंकि नॉन साइक्लिक वाला यहां पर बच्चों नहीं चल सकता। साइक्लिक फोटो फॉस्फोराइलेशन, ठीक है। और क्या डिफरेंस लिख सकते हो? यहाँ की जो वॉल होती है बच्चों वो थिक वॉल्ड होती है। एनसीईआरटी में और क्या लिखा हुआ है सब लिख लो। कॉम्पैक्टली अरेंज्ड होते हैं। कॉम्पैक्टली अरेंज होने की वजह से there is no intercellular spaces. अभी अरेंजमेंट दिखाई थी बच्चों, नो इंटरसेलुलर स्पेसेस, और इसीलिए इनके जो इधर लिख देती हूँ, जगह कम हो गई उधर, इसीलिए the wall, क्योंकि एक तो थिक भी है और कोई स्पेस भी नहीं प्रेजेंट है एक्सचेंज होने के लिए, इसीलिए इसको लिखा हुआ है they are impervious, they are impervious to gases. और सारे एनसीईआरटी की बात लिख रहे हो तो एक और बात लिखो, अगर तुम्हें सी फोर प्लांट्स को आइडेंटिफाई करना है तो तुम्हें कौन सी चीज देखनी चाहिए? इसी सेल की प्लेसमेंट देखनी चाहिए, क्योंकि यही सेल वैस्कुलर बंडल को रिथ और क्रांस के फॉर्म में कवर करके रखता है। इसीलिए एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है, ध्यान से सुनना क्या लिखा हुआ है एनसीईआरटी ने। एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है दैट, कौन सा पेन ले, हाँ, it is used in identification, it is used in identification of C4 plants. तो ये सारी बातें बच्चों एनसीईआरटी की हैं, जिसमें से कुछ डिफरेंसेस हमने पिछले स्लाइड में भी पढ़ा हुआ है। यहाँ पर ये जो दो पॉइंट है इसको बाद में एक्सप्लेन करेंगे जब साइकिल कंप्लीट कर लेंगे। अभी हमने देखा कि दो तरीके के सेल्स प्रेजेंट होते हैं सी फोर प्लांट्स के, उन दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या क्या चीज होता है, we have covered that. Okay, अब यहाँ से तुम्हें देखने को मिल रहा है, एक सेकेंड, हाँ, यहाँ से तुम्हें देखने को मिल रहा है कि प्लांट एक है, पत्ती एक है, उस पत्ती में दो सेल हैं, दोनों सेल का जो क्लोरोप्लास्ट है वो अलग-अलग है। तो ऐसे क्लोरोप्लास्ट को क्या बोलते हैं यार? ऐसे क्लोरोप्लास्ट को डाइमॉर्फिक क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। मतलब ये जो प्लांट्स हैं इनके पास हमने बोला था ना स्पेशल एनाटॉमी है, उस स्पेशल एनाटॉमी में एक तो हमने पढ़ लिया कि इनके पास क्रांस एनाटॉमी होती है, और इनके पास स्पेशल क्या होता है बच्चों, these plants are special with respect to presence of dimorphic chloroplast. Dimorphic chloroplast. Dimorphic chloroplast का मतलब two different forms of chloroplast, two types कह लो या टू फॉर्म्स ऑफ क्लोरोप्लास्ट कह लो। और वो दो फॉर्म्स कौन से हैं, एक ग्रैनल वाला और एक एग्रैनल वाला। ठीक है बच्चों, तो वी अंडरस्टूड दिस आल्सो, ये हमारा खत्म हो गया। इसके बाद सुनना यार, हम कह रहे हैं कि दो सेल इन्वॉल्व हैं, एक मोटी वाली बंडल शीट सेल और एक थोड़ी thin that is mesophyll cell, है ना। बट ये दोनों सेल आपस में कनेक्टेड है क्योंकि प्लांट सेल है ना, तो सेल वाले में पढ़ा था ना कि different plant cells they are connected with the help of plasmodesmata. एक प्लांट के अंदर जितने भी प्लांट सेल होंगे सारे प्लाज्मोडेस्माटा से कनेक्टेड होंगे। तो आप देख लेते हैं यार कि ये दोनों प्लांट्स मिल करके इस साइकिल को कैसे ऑपरेट करते हैं inside C four plants, inside C four plants. तो देखो सी फोर प्लांट्स में क्या होता है यार, सी फोर प्लांट्स में क्या होता है, देखो हमने दोनों सेल्स बना लिए हैं बच्चों, ठीक है, ये दोनों सेल आपस में कनेक्टेड हैं। कौन सी कनेक्शन है वो, एक सेकेंड, कौन सी कनेक्शन है वो बच्चों, दैट इज प्लाज्मोडेस्माटा, ठीक है। यहाँ पर भी प्लाज्मोडेस्माटा बना दिया, यहाँ पर भी प्लाज्मोडेस्माटा बना दिया है, इसको लेबल कर देते हैं। दोनों सेल्स अपना सामान आदान प्रदान कर सकते हैं with the help of this connection. Just a second, yes, with the help of this connection that is called as plasmodesmata, ठीक है। ये कौन सी सेल है, पहले लेबल करते हैं बच्चों, this is mesophyll cell, और ये कौन सी सेल है? This is bundle sheath cell. कौन सी? This is bundle sheath cell. जानबूझ के मोटी दिखाई है क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कि इसकी जो वॉल होती है वो थिक होती है। इसको कंपैरेटिवली पतला दिखाया है क्योंकि हमने पढ़ रखा है इसकी जो थिन वॉल होती है कंपैरेटिवली थोड़ी पतली होती है। अब हम बात करते हैं, ठीक है, फिक्सेशन की, कार्बोक्सिलेशन की। हमें पता है कि कार्बोक्सिलेशन मतलब सबसे पहले CO2 को अंदर लाना पड़ेगा। तो हम कौन से CO2 की बात कर रहे हैं? एटमॉस्फेरिक CO2 की, ठीक है। एटमॉस्फेरिक CO2 को सबसे पहले मीजोफिल सेल के अंदर लाया जाता है। अब कोई अंदर खींच रहा है, दैट मींस कोई एक्सेप्टर प्रेजेंट होगा। जैसे वहां पर एक एक्सेप्टर था आरयूबीपी, यहां पर भी एक एक्सेप्टर होता है बच्चों, उसका नाम क्या होता है? पेप। साथ ही साथ हम लिखते भी रहते हैं, ठीक है। क्या हमने पढ़ा यहां पर? Primary CO2 acceptor, primary CO2 acceptor कौन है? पेप, ठीक है। कितने कार्बन का है बच्चों ये? तीन कार्बन का है। प्राइमरी CO2 acceptor क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यही है तीन कार्बन वाला एक्सेप्टर जो एटमॉस्फेरिक CO2 को अंदर खींच करके ला रहा है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अगर तुम ऐसे देखोगे ना एनसीईआरटी में, तो एनसीईआरटी ने ऐसे नहीं लिखा हुआ है। एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है जब CO2 अंदर आता है, है ना, तो वो CO2 एक दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि यार अंदर पानी भी है सेल के पास, है ना। पानी और कार्बन डाइऑक्साइड आपस में रिएक्ट करते हैं तो आपको पता है क्या बनेगा, कार्बोनिक एसिड H2CO3। तो वो अपने एक दूसरे फॉर्म में आ जाता है, that is carbonate bicarbonate ions के फॉर्म में, इस फॉर्म में आता है। तो समझ लेना कि जब CO2 अंदर आता है तो प्लांट के अंदर आते ही वो किस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, HCO3 minus में। अब ये HCO3 minus को किसने खींच करके लाया है सेल के अंदर? इसको खींच के लाया है, एक सेकेंड, इसको खींच के लाया है एक एक्सेप्टर। उस एक्सेप्टर का नाम क्या है? फॉस्फोइनॉल पायरुवेट। कितने कार्बन का है बच्चों? तीन कार्बन का है। ये खुद एक तीन कार्बन है, एक CO2 को और एक्सेप्ट कर लिया, एक कार्बन को और एक्सेप्ट कर लिया, कितना हो गया? चार कार्बन। तो सबसे पहले क्या हुई होगी? कार्बोक्सिलेशन, जिसको हम क्या बोलते हैं? फिक्सेशन। और फिक्सेशन के बाद जो पहला प्रोडक्ट बनता है, फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट, उस फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट का नाम क्या है? OAA। तो यहां पर लिखते हैं this is the first stable product. ध्यान से सुनते रहना बच्चों, फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट। इस फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट का कार्बन नंबर कितना है?
चार, क्योंकि पहला प्रोडक्ट चार कार्बन का बनता है, इसीलिए इस साइकिल को हम C4 Cycle बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं? C4 Cycle बोलते हैं। मोर ओवर ये कहां पर हम पढ़ रहे हैं? ये हम एक प्लांट के अंदर पढ़ रहे हैं। That means जब कोई एक प्लांट CO2 को लेकर के photosynthesis में प्रोसीड करता है और उस प्लांट को पहला प्रोडक्ट चार कार्बन वाला मिल जाए तो वो प्लांट कैसे हो जाएंगे? C4 plants हो जाएंगे। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, ये पहला प्रोडक्ट बना है तो हम इसको लिख भी लेते हैं बच्चों, एक जगह पर हम सारा समरी लिख रहे हैं ना कि first stable product, first stable product formed after fixation. Difference देखते रहो बच्चों, बहुत सारा डिफरेंस है इनके और इन C3 में। First stable product formed after fixation क्या हो गया यहाँ पर? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, जो कि कितने कार्बन का है? चार कार्बन का है। ठीक है, तो ये सब किसके, कौन से पाथवे में देख रहे हैं हम? C3, sorry C3 नहीं, एक सेकेंड, किसमें देख रहे हैं बच्चों? C4 pathway में देख रहे हैं। किसमें देख रहे हैं? C4 pathway में देख रहे हैं। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, अब होगा क्या? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बन गया। अगर प्राइमरी एक्सेप्टर है तो वहां पर भी जब एक्सेप्टर था बच्चों तो एक एंजाइम थी जो इस रिएक्शन को कैटलाइज कर रही थी। That means इस फिक्सेशन को कराने के लिए भी कोई एंजाइम होगी ना यार, बिल्कुल होगी। वहां पर आरयूबीपी एक्सेप्टर था तो एंजाइम रुबिस्को थी, यहां पर पेप एक्सेप्टर है तो यहां पर एंजाइम कौन सी होगी? यहां पर जो एंजाइम प्रेजेंट होती है बच्चों that is पेपकेज। ठीक है, और ये सब कुछ किस सेल में हुआ है? मीजोफिल सेल में। That means mesophyll cell में क्या प्रेजेंट होती है? पेपकेज। मीजोफिल सेल में क्या प्रेजेंट होता है? एक्सेप्टर। तो ये भी लिखो यार, ये भी लिखो कि जो एंजाइम है जो प्राइमरी फिक्सेशन कराए, ये क्वेश्चन आता है, जो एंजाइम है जो प्राइमरी फिक्सेशन या प्राइमरी कार्बोक्सिलेशन कराती है इन C4 plants, उस एंजाइम का नाम क्या है बच्चों? उस एंजाइम का नाम है पेपकेस। क्या नाम है? पेपकेस। ये सब कुछ किस सेल में हो रहा है? ये सब कुछ हो रहा है बच्चों मीजोफिल सेल में। किस सेल में? मीजोफिल सेल में। क्लियर हो गया? ओके, उसके बाद आराम आराम से पढ़ रहे हैं जानबूझ के, ठीक है, तो तुम लोग को भी थोड़ा पेशेंस रखना है, कंपेयर करते रहो और पढ़ते रहो। ओके, अब आ जाओ नेक्स्ट चीज पर। हाँ, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बन गया। ऑक्सैलो एसिटिक एसिड कन्वर्ट हो जाता है अदर C4 acid में। उस अदर C4 acid का नाम क्या है? Malic acid.
या और किसमें कन्वर्ट हो सकता है बच्चों, एस्पार्टिक एसिड। ये भी सारे चार कार्बन है, तो इनको हम क्या बोलते हैं, सी फोर एसिड्स बोलते हैं। इसको भी तुम क्या बोल सकते हो, चार कार्बन वाला एसिड है ना, तो इसको भी तुम क्या बोल सकते हो, सी फोर एसिड्स बोल सकते हो। अब मैं आपको कुछ सेकंड देती हूँ बच्चों, एक काम करो, क्रेब्स साइकिल खोल लो, खोल करके बैठो क्रेब्स साइकिल, पन्ना खोल लिया, क्योंकि बच्चों कंपेयर करोगे तभी मजा आएगा पढ़ने में, नहीं तो लगेगा क्या पढ़ रहे हो। तो C4 Cycle वाला पन्ना, सॉरी क्रेब्स साइकिल वाला पन्ना खोलो, तो तुम्हें वहाँ पर लास्ट स्टेप में देखो, लास्ट स्टेप में मैलिक एसिड से, मैलिक एसिड से ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बना था, बना था ना। तो वहाँ पर क्या हुआ था, वहाँ पर NAD plus reduce हुआ था NADH हुआ था ना यार। अब यहाँ पर हम ऑक्सैलो एसिटिक एसिड से मैलिक एसिड बना रहे हैं, that means यहाँ पर खर्चा होगा। किसका खर्चा होगा यार, कौन खर्चा करेगा, किसका खर्चा होगा? यहाँ पर क्या होता है, हमने खूब सारे ऐसे मिलिट्री पावर बना रखे हैं ना यार, NADPH सजाने के लिए तो बना ही नहीं है, लाइट रिएक्शन में इनको बनाया था यूज करने के लिए, तो देखो यूज हो गए। NADPH सॉरी ऑक्सीडाइज होकर के क्या बना लेते हैं, NADP plus. क्या बना लेते हैं बच्चों, NADP plus. ठीक है, ये खर्च हो गया। खर्च होने के बाद ही मैलिक एसिड एस्पार्टिक एसिड बनता है। अब क्या होगा बच्चों, मैलिक एसिड और एस्पार्टिक एसिड को इस्तेमाल करेंगे खाना बनाने के लिए, बट खाना बनाने वाली एंजाइम ना यहाँ पर है ही नहीं। खाना बनाने वाली एंजाइम होती है रुबिस्को, और रुबिस्को कहाँ पे प्रेजेंट होती है, रुबिस्को प्रेजेंट होती है बच्चों बंडल शीथ सेल में। कहाँ पर प्रेजेंट होती है, बंडल शीथ सेल्स में। That means इस सारे के सारे सामान को कहाँ ट्रांसपोर्ट किया जाएगा, इस सारे के सारे सामान को ट्रांसपोर्ट करके ले आया जाता है किचन में। ठीक है, और किचन कौन है यहाँ पर, बंडल शीथ सेल। इसको किचन क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि यहीं पर प्रेजेंट है एंजाइम खाना बनाने वाली, that is rubisco. इस स्टेप को एनसीईआरटी ने क्या लिखा हुआ है, इस स्टेप को एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि यहाँ पर क्या चल रहा है, ट्रांसपोर्ट चल रहा है। ठीक है, यहाँ पर क्या चल रहा है, ट्रांसपोर्ट चल रहा है। अब क्या होगा बच्चों, ध्यान से सुनना, मैलिक एसिड या एस्पार्टिक एसिड को कन्वर्ट करा लेते हैं किसमें, एक सेकेंड, क्या बना लेंगे, पायरुविक, पायरुविक एसिड। और आपको पता है बच्चों कि पायरुविक एसिड कितने कार्बन का होता है, तीन कार्बन। चार से तीन कार्बन बना, तो इतना तो यार बेसिक नॉलेज हमने रेस्पिरेशन में ही ले लिया था कि जैसे ही कार्बन नंबर रिड्यूस होगा, जैसे ही कार्बन नंबर रिड्यूस होगा, that means CO2 निकला है, निकला है ना यार CO2, CO2 ये निकल गया। अब क्या होगा यार, ये जो पायरुविक एसिड है हमें पता है अभी ये साइकिल कंप्लीट नहीं हुई। साइकिल तब कंप्लीट होती है कि जब हम जहां से शुरू किए हैं वहां पर खत्म कर दें। शुरू कहां पर किए थे बच्चों? शुरू किए थे कि जब CO2 अंदर आया था और पेप ने उसको खींच करके इस्तेमाल कर लिया था फिक्सेशन में, और फिक्सेशन के बाद क्या बन गया था? OAA। अब हमें क्या करना है, यहां पर देखो ऐसा क्या लग रहा है, हमने ये CO2 यहां से खींचा, यहां पर निकाल दिया, बिल्कुल यहां से CO2 खींच रहे हैं, यहां पर फेंक दे रहे हैं, ठीक है। तो ये जो CO2 निकला है, कहां पर निकला ये CO2? ये CO2 निकला है हमारा बंडल शीथ सेल में। इसका क्या होगा, इस CO2 को कौन खींच लेगा? इस CO2 को खींच लेता है RUBP। That means RUBP किसमें चला गया? कार्बोक्सिलेशन में, है ना। और कार्बोक्सिलेशन में चला गया RUBP, that means ये क्या चलाने लगेगा बच्चों? C3 cycle. और इस C3 cycle में इस CO2 को क्या कर रहे हैं, ध्यान से सुनना, इस CO2 को क्या कर रहे हैं बच्चों? फिक्स कर रहे हैं, फिक्सेशन करवा रहे हैं। ये CO2 को किसके थ्रू फिक्स करा रहे हैं? C3 cycle. और जब C3 cycle चलेगी तो ग्लूकोज तो बन ही जाएगा ना यार, ग्लूकोज तो बन ही जाएगा। तो तुमने देखा बच्चों कि C4 plants में, प्लांट C4 है बट फिर भी C3 cycle चल रही है। कहां पर चल रही है C3 cycle? Bundle sheath cell में। और उसको इस्तेमाल करके हम क्या बना रहे हैं? खाना। खाना बन गया, but the cycle, the pathway, it is not complete, it is not completed yet. Why? Because we know that कि खाना बनाना इज नॉट द अल्टीमेट. ठीक है, बना दिया, बट हमें रीजनरेट कराना पड़ता है। किसको रीजनरेट कराना पड़ता है? एक्सेप्टर को रीजनरेट कराना पड़ता है। तो यहाँ पर एक्सेप्टर कौन है? पेप। तो पेप को रीजनरेट कराना पड़ेगा। किसका, किससे रीजनरेट कराएंगे? पायरुविक एसिड से रीजनरेट कराएंगे। पेप यहां पर बैठा है, पायरुविक एसिड यहां पर बैठा है। क्या कराना पड़ेगा फिर? ट्रांसपोर्ट कराना पड़ेगा। तो ये जो पायरुविक एसिड है इसका ट्रांसपोर्ट होता है और इसको कहां लाया जाता है? इसको लाया जाता है कहां पर? This cell is mesophyll cell. और फिर इस सेल को इस्तेमाल करते हैं बच्चों किसको रीजनरेट करने के लिए? पेप को रीजनरेट करने के लिए। ध्यान से सुनते रहना, खत्म नहीं हुआ है अभी। इसको हम इस्तेमाल करेंगे किसके रीजनरेशन के लिए? पेप के रीजनरेशन के लिए। अब फिर से, फिर से इसको रेस्पिरेशन से लिंक करो। ग्लाइकोलिसिस का पन्ना खोल करके बैठ जाओ। तो ग्लाइकोलिसिस का पन्ना जब खोलो तो लास्ट स्टेप ग्लाइकोलिसिस का देखो, पेप से पायरुविक बना था तो एटीपी बनी थी। अब उल्टा कर रहे हो, उल्टा कर रहे हो तो एटीपी क्या होगा बच्चों? एटीपी खर्च होगी। कितनी एटीपी खर्च होती है?
दो एटीपी। कितनी एटीपी खर्च होती है बच्चों? दो एटीपी खर्च होती है। ठीक है, यहाँ तक सबको समझ में आया है? दोबारा रिपीट कर रहे हैं, हुआ क्या है, ध्यान से सुनना। दोबारा रिपीट कर रहे हैं, हुआ क्या है। दो सेल्स हैं, एक सेल ने एटमॉस्फेरिक CO2 लिया, उसको किसने खींचा है? पेप ने खींचा है। पेप ने खींच करके उसका फिक्सेशन कराया, पहला प्रोडक्ट बनाया चार कार्बन का, इसीलिए इस पाथवे को सी फोर पाथवे बोलते हैं। ठीक है, इसके बाद इसको कन्वर्ट कराया मैलिक एसिड एस्पार्टिक एसिड में, जिसको कहां भेज दिया गया? बंडल शीट सेल में। बंडल शीट सेल में जाने के बाद उसको किसमें कन्वर्ट कराया जा रहा है? तीन कार्बन कंपाउंड में, जिसका नाम है pyruvic acid. That means bundle sheath cell में क्या चल रही है बच्चों? बंडल शीट सेल में फिक्सेशन चल रही है। फिक्सेशन का दूसरा नाम क्या होता है? एक सेकेंड, फिक्सेशन का दूसरा नाम क्या होता है? कार्बोक्सिलेशन। तो बंडल शीट सेल में कार्बोक्सिलेशन भी चल रही है और CO2 removal को क्या बोलते हैं? डीकार्बोक्सिलेशन। तो बंडल शीट सेल में बच्चों कार्बोक्सिलेशन भी चल रही है, साथ ही साथ डीकार्बोक्सिलेशन भी चल रही है। अगर मैं मीजोफिल सेल की बात करूं, मीजोफिल सेल में सिर्फ क्या चल रहा है? फिक्सेशन, या तुम क्या कह सकते हो, सिर्फ क्या चल रहा है? कार्बोक्सिलेशन। ठीक है, यहां पर कितनी बार कार्बोक्सिलेशन हो रही है? दो दो बार हो रही है, एक बार मीजोफिल सेल में, एक बार बंडल शीट सेल में। मीजोफिल सेल में कौन से कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स किया जा रहा है? जो एटमॉस्फेयर से आ रहा है। जो कहां से आ रहा है? एटमॉस्फेयर से आ रहा है। इसीलिए हमने लिखा है कि प्राइमरी कार्बोक्सिलेशन कौन करा रहा है? पेपकेज में, पेपकेज करा रहा है। और कहां करा रहा है बच्चों? मीजोफिल सेल में। कहां करा रहा है? मीजोफिल सेल में। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, क्योंकि तुम्हें पता है दो दो बार कार्बोक्सिलेशन हो रही है, तो क्वेश्चन उस हिसाब से पूछा जाएगा ना बच्चों। क्वेश्चन पूछा जाए अगर प्राइमरी कार्बोक्सिलेशन कहां हो रही है, तो तुम क्या मार्क करोगे? मीजोफिल सेल। कौन सी एंजाइम करा रही है? पेपकेज करा रही है। अगर तुमसे सवाल पूछा जाए, let me change the colour, yes, तुमसे सवाल पूछा जाए कि सेकेंडरी कार्बोक्सिलेशन कहां चली? सेकेंडरी कार्बोक्सिलेशन चली है bundle, in bundle sheath cell, और एक्सेप्टर कौन था उसका? सेकेंडरी कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेप्टर कौन था? आरयूबीपी। और एंजाइम कौन था? एंजाइम था बच्चों रूबिस्को। कौन था? रूबिस्को। ठीक है, तो हमने देख लिया कि एक बार नहीं दो बार कार्बोक्सिलेशन चली है। That means C four plants एक और चीज के लिए फेमस है। सी फोर प्लांट्स एक और चीज के लिए फेमस है। एक तो क्रांस एनाटॉमी के लिए फेमस थे, एक दो तरीके के क्लोरोप्लास्ट के लिए फेमस थे, और दो बार कार्बोक्सिलेशन कराते हैं तो ये डबल कार्बोक्सिलेशन के लिए भी फेमस है।
अगर हम C3 की बात करें, C3 में एक ही बार फिक्सेशन हुआ था, ले दे करके कहां पर सारा कुछ मीजोफिल सेल में, यहां पर दो सेल हैं, दोनों सेल में कार्बोक्सिलेशन हुई है, दोनों सेल में फिक्सेशन हुई है, जो डिफरेंस है वो भी एक्सप्लेन कर दिया है। ठीक है बच्चों, तो यहां तक हमने पढ़ लिया कि डिफरेंसेस क्या है बंडल शीथ सेल में और मीजोफिल सेल में, और साथ ही साथ हमने ये कवर कर लिया है, ठीक है, कि फिक्सेशन कहाँ हुई है, कार्बोक्सिलेशन कितनी बार हुई है और डीकार्बोक्सिलेशन कितनी बार हुई है। Am I clear with this thing? Next हम देखते हैं बच्चों, नेक्स्ट हम देखते हैं, अभी तो हमने सब डिफरेंसेस देखे हैं, नेक्स्ट हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ पर एसिमिलेटरी पावर खर्च हुए हैं। ठीक है, हमने देखा कि जो एसिमिलेटरी पावर NADPH बनाया था लाइट रिएक्शन में, वो एक कन्वर्ट हो गया यहाँ पर ऑक्सैलो एसिटिक एसिड को कन्वर्ट कराने के लिए मैलिक एसिड और अस्पार्टिक एसिड में। अच्छा, एक चीज और, एक चीज और राइट लिखना कि जब मैलिक एसिड और अस्पार्टिक एसिड कन्वर्ट होते हैं, डीकार्बोक्सिलेशन में जाते हैं पायरुविक एसिड बनाने के लिए, तो यहां पे भी कुछ होता है। यहां पर क्या होता है, NADP plus reduce होता है, NADPH बनता है। ठीक है, तो यहां पर हमने देखा कुछ हुआ, फिर C3 Cycle चली होगी, तो हमें C3 Cycle का सारा रिजल्ट पता है, तो वो अभी हम यहां नहीं कर रहे। ठीक है, और हमने देखा कि यहां पर दो एटीपी खर्च हुई है। ठीक है, दो एटीपी खर्च हुई है। अच्छा, एक चीज और, ये वाली जो साइकिल है, ये वाली देखो हैंड मूवमेंट देखना, ये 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 कौन सी साइकिल है? ये तुम क्या बोलोगे, ये C4 Cycle है, या तुम कह सकते हो C4 pathway है। इधर क्या चला, C3 Cycle चला। तो अगर आपसे पूछा जाए बच्चों, आपसे पूछा जाए, हमने बोला कि ये अरेंजमेंट हम किसके अंदर पढ़ रहे हैं, प्लांट्स के अंदर पढ़ रहे हैं, तो इस प्लांट में C4 Cycle भी चला है एज you can see, और C3 Cycle भी चला है, चला है ना। तो इस प्लांट में अगर दोनों साइकिल चल रही है तो इस प्लांट को हम C4 plant क्यों बोल रहे हैं, why not C3 cycle? क्योंकि बच्चों जो भी हमने नामकरण किया है वो किस बेसिस पे किया है कि पहला प्रोडक्ट बन कौन रहा है। क्योंकि इस पाथवे में शुरुआत में जो पहला प्रोडक्ट बना वो चार कार्बन का बना, इसीलिए ऐसे प्लांट को हमने C4 बोला है, C3 नहीं बोला है। और एक चीज और याद करो, पिछले lecture में हमने पढ़ा था कि C3 Cycle जो होता है that is the basic cycle जो हर प्लांट में चलेगा। ये प्लांट कौन सा था? ये C4 plant था, बट क्या ये C3 Cycle नहीं चल रहा? बिल्कुल चल रहा है, चल रहा है ना, क्योंकि ग्लूकोज बनाने का जो एकमात्र तरीका है वो C3 वाला ही है। क्लियर हो गया? अब सुनो, तो जब C3 Cycle ही ग्लूकोज बना सकता था तो हम C4 क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि बच्चों यहाँ पर जो शुरुआत होती है वो मीजोफिल सेल से होती है। मीजोफिल सेल में कौन सी एंजाइम है? फिक्सेशन कराने वाली कौन सी? पेपकेस। पेपकेस और पेप फिक्स करा रहे हैं, मतलब CO2 को खींच रहे हैं और फेंक दे रहे हैं। CO2 को यहाँ से खींच के कहाँ फेंक दे रहे हैं? बंडल शीट सेल में। क्यों फेंक रहे हैं? क्योंकि बंडल शीट सेल में ही कौन प्रेजेंट है बच्चों? बंडल शीट सेल में कौन प्रेजेंट है? रुबिस्को, जिसका वो इस्तेमाल करेंगे क्या बनाने के लिए? ग्लूकोज बनाने के लिए, ठीक है। तो इन्होंने फॉर एग्जाम्पल एक CO2 यहाँ अंदर लिया और वो एक CO2 यहाँ पर रिमूव हो गया, तो और वो एक CO2 कहाँ चला गया? C3 Cycle में चला गया। तो हमें पता है बच्चों, जब C3 Cycle में एक CO2 enter करता है तो ग्लूकोज नहीं बनता। हमें कितने CO2 चाहिए होते हैं? 5 और 1, that is 6 CO2। 6 CO2 जब C3 में जाएगा तब जाकर के एक मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज बनेगा। That means तुम्हें इधर से कितनी बार CO2 लाना पड़ेगा? 6 बार। फिर इधर तुम्हें कितनी बार मिलेगा? 6 बार। That means ये साइकिल फिर कितनी बार चलेगी? 6 बार। और तब जाकर के हमें मिलेगा एक molecule of glucose. That means, अब सुनते जाना यार, अब सुनते जाना, होगा क्या, ध्यान से। एक CO2 जब अंदर आ रहा है, ठीक है, जब एक CO2 अंदर जा रहा है तो हमारा C4 pathway भी चल रहा है, वन टर्न C4 pathway, और साथ ही साथ हमारा C3 pathway और you can say C3 cycle भी चल रहा है। कितनी बार? वन टर्न, ठीक है। अब जब एक CO2 अंदर आया, जैसे सेकंड, जब एक CO2 अंदर आया C4 pathway के थ्रू बताओ कि कितने एटीपी और एनएडीपीएच खर्च हुए। तो तुम बोलोगे मैम C4 में तो दो ही दिख रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। C4 में कितने हैं? दो दिख रहे हैं, दो एटीपी, ठीक है। और C3 में देखो कितने हैं। C3 में तो हमें पता ही है ना यार कि जब ये C3 Cycle चलेगी एक कार्बन डाइऑक्साइड के लिए, खोलो खोलो क्या मेरे पास भी है, मैं भी दिखा देती हूँ, ठीक है। जब एक बार C3 Cycle चलती है एक कार्बन डाइऑक्साइड के लिए तो तीन एटीपी और दो एनएडीपीएच खर्च होते हैं, है ना। तो लिखते हैं यार इस बात को, ध्यान से देखना। C3 के लिए कितना हो गया एक कार्बन डाइऑक्साइड के लिए? तीन एटीपी।
है ना। तो अगर आपसे पूछा जाए, देखो जिस हिसाब का सवाल आएगा बच्चों उस हिसाब से आंसर करना, बार बार ही कह रही हूँ रटने वाला चैप्टर नहीं है। अगर आपसे पूछा जाए कि टोटल नंबर ऑफ एटीपी बताओ जब एक कार्बन डाइऑक्साइड एंटर करेगा सी फोर प्लांट में, ठीक है, सी फोर प्लांट में पूछ रहा है, तो सी फोर प्लांट में बच्चों ये वाला पाथवे भी चलेगा और ये वाला पाथवे भी चलेगा, सबूत है ना हमारे पास, देखो साइकिल। तो ये वाला जब चलता है तो दो एटीपी वहां खर्च हो रही है और सी थ्री चलेगा तो तीन एटीपी, तो ओवरऑल कितना एटीपी खर्च हो गया, टोटल कितना हो गया बच्चों, टोटल हो गया पांच एटीपी। बट अगर आपसे सवाल आए कि सिर्फ सी फोर पाथवे के थ्रू बताओ एक कार्बन डाइऑक्साइड के लिए, तो कितना मार्क करोगे, दो एटीपी। या पूछा जाए कि सी फोर प्लांट में एक कार्बन डाइऑक्साइड जब एंट्री कर रहा है तो एटीपी का खर्च बताओ वाया सी थ्री पाथवे, तो सिर्फ कितना बचाओगे, तीन बताओगे, तब इसका वाला काउंट नहीं करोगे। जिस हिसाब से क्वेश्चन होगा उस हिसाब से मार्क करोगे। क्लियर है? ओके। अब हमने तो ये पांच एटीपी लिखा है, पांच एटीपी के साथ अगर मैं आपसे बात पूछूं एनएडीपीएच बताओ, तो सी फोर पाथवे में तुम बोलोगे कि मैम दो एनएडीपीएच खर्च हो गया, ध्यान से देखना, तुम बोलोगे सॉरी तुम बोलोगे एक एनएडीपीएच यहां पर, एक एनएडीपीएच यहां पर, थोड़ा ध्यान से देखो यार, यहां पर खर्चा हो रहा है, यहां पर बन गया। इस पूरे के पूरे साइकिल को हम क्या बोल रहे हैं, सी फोर साइकिल, ठीक है, इस साइकिल को हम क्या बोल रहे हैं, सी फोर साइकिल। तो इस साइकिल में देखो जो एनएडीपीएच यहां पर खर्चा हुआ वो एनएडीपीएच यहां पर बन गया, तो न्यूट्रलाइज हो गया ना, बैलेंस हो गया, नेट खर्चा तो कोई हुआ ही नहीं। That means C four pathway जब चलती है, सी फोर पाथवे जब चलती है एक कार्बन डाइऑक्साइड के लिए, तो जीरो एनएडीपीएच खर्चा हुआ, जीरो एनएडीपीएच खर्चा हुआ। बट जब सी थ्री साइकिल चलेगी बंडल शीट सेल में एक कार्बन डाइऑक्साइड के लिए, तो हमें पता है ना दो एनएडीपीएच तो होगा ही होगा, दो एनएडीपीएच तो खर्चा होगा ही होगा, ठीक है। तो एक कार्बन डाइऑक्साइड के लिए सी फोर प्लांट्स में, सी फोर प्लांट्स में यहां पर हमने पाथवे लिखा है, पाथवे का अलग अलग पढ़ लिया, अब प्लांट्स में ओवरऑल पढ़ लेते हैं। पांच एटीपी लगेगा और दो एनएडीपीएच लगेगा, ठीक है। कितने मॉलिक्यूल ऑफ CO2 के लिए, वन मॉलिक्यूल ऑफ CO2 के लिए, बट we know that एक मॉलिक्यूल ऑफ CO2 से तो बनेगा ही नहीं glucose. For glucose formation, for glucose formation तुम्हें कितने मॉलिक्यूल्स चाहिए होंगे बच्चों, छह मॉलिक्यूल्स ऑफ CO2। और छह मॉलिक्यूल्स ऑफ CO2 का मतलब क्या है, छह टर्न्स चाहिए होंगी ऑफ सी फोर पाथवे as well as 6 turns चाहिए होंगी किसके लिए? C3 pathway के लिए। अब जब एक टर्न C4 चलता है तो 2 एटीपी बनती है, है ना। 6 टर्न C4 चलेगा तो कितनी एटीपी बनेगी? 12 एटीपी, ठीक है। एनएडीपीएच तो 0 ही हो जाएगा, 0 एनएडीपीएच। ध्यान से सुनना यार, तभी समझ में आएगा। जब एक टर्न C3 चल रहा है तो 3 एटीपी खर्च हो रही है, 6 टर्न चलाने के लिए कितना हो जाएगा? 6 टर्न चलाने के लिए 18 एटीपी और एनएडीपीएच 12 एनएडीपीएच, तो इनको प्लस कर दो, टोटल कितनी हो गई? टोटल खर्चा, एक सेकेंड ऐसे लिखते हैं, C4 plants में टोटल खर्चा कितना हो गया एक ग्लूकोज को बनाने के लिए? 12 प्लस 18 30 एटीपी और 12 प्लस 0 12 एनएडीपीएच, 12 एनएडीपीएच। तो मैंने बच्चों आपको हर तरीके से बता दिया है कि जिस हिसाब से भी क्वेश्चन आए, अगर क्वेश्चन आए एक CO2 के रिस्पेक्ट में, एक CO2 के रिस्पेक्ट में 5 एटीपी और 2 एनएडीपीएच का खर्चा होता है C4 plants में। अगर क्वेश्चन आए कि एक CO2 C4 plants में जब जाता है तो C4 pathway के थ्रू कितनी एटीपी खर्च हो रही है, तो 2, C3 pathway के थ्रू कितनी हो रही है, 3, ऐसे भी बता दिया है, टोटल भी बता दिया है। यहां पर भी 6 कार्बन डाइऑक्साइड के लिए अकेले अकेले भी बता दिया दोनों पाथवे के लिए, और टोटल करके भी बता दिया है दोनों पाथवे के लिए, ठीक है। तो हमने देखा जब C4 plants में खाना बनेगा, ग्लूकोज बनता है, तो दोनों पाथवे चलती है C3 और C4। खाना बनाने वाला C3 pathway है, कार्बन डाइऑक्साइड को वहां से खींच के यहाँ भेजने वाला कौन है, C4। देख लिया हमने। तो यार कंपेयर करो, अगर हम इसको कंपेयर करें with respect to the C3 तो ये ज्यादा खर्चा कर रहे हैं, बहुत खर्चीला प्रोसेस है। इतना खर्चीला होने के बावजूद, इतना खर्चीला होने के बावजूद हम C4 plants को बोलते हैं कि ये ज्यादा एफिशिएंट होता है। इसकी जो फोटोसिंथेटिक एफिशिएंसी होती है बच्चों वो ज्यादा होती है। क्या होती है? ज्यादा होती है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि हमने कल डिस्कस किया था कि इनमें फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता है। क्या डिस्कस किया था? फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता है। उसकी वजह बताने से पहले, उसकी वजह बताने से पहले let me tell you, uh, that screenshot. First I will let you know the screenshot which I have added. वो स्क्रीनशॉट एनसीईआरटी का है, ठीक है, फोटो रेस्पिरेशन के टॉपिक से। Just a second.
हाँ, फोटो रेस्पिरेशन के टॉपिक से एक, अ, ऐड कर रही हूँ स्क्रीनशॉट, जस्ट अ सेकेंड बच्चों। ओके बच्चों, सो स्क्रीनशॉट देखते हैं वो वाला। Yes, so this is the screenshot. Okay, तो लिखा हुआ है कि जो सी फोर प्लांट्स हैं, जो सी फोर प्लांट्स हैं वो फोटो रेस्पिरेशन नहीं करते हैं, जैसा हमने कल डिस्कस किया था। This is because they have mechanism that increases the concentration of CO2 at the enzyme site. ये क्या कह रहे हैं, ध्यान से सुनना। एनसीईआरटी हमारी कहती है कि सी फोर में इसलिए फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता क्योंकि उनके पास एक मैकेनिज्म होती है। उस मैकेनिज्म के थ्रू वो रुबिस्को के अराउंड, रुबिस्को के अराउंड CO2 का कंसंट्रेशन हमेशा ज्यादा रखते हैं। क्यों ऐसा होता है? देखो, ये है हमारी बंडल शीट सेल, इसी बंडल शीट में हमारा क्या प्रेजेंट है, रुबिस्को प्रेजेंट है। तो होता क्या है यार, यहाँ पर बार बार सी फोर एसिड टूटता रहेगा, सी फोर एसिड टूटता रहेगा, तो CO2 का जो कंसंट्रेशन है इनसाइड बंडल शीट सेल वो ज्यादा है। तो रुबिस्को का वैसे तो प्यार किसके साथ ज्यादा है, CO2 के साथ ज्यादा है, और बाय डिफॉल्ट CO2 का कंसंट्रेशन भी रुबिस्को के अराउंड ज्यादा है। इसी वजह से, और अगर CO2 का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है तो RuBP हमेशा किसके साथ बाइंड करेगा, CO2 के साथ बाइंड करेगा। RuBP CO2 के साथ बाइंड करेगा तो कौन सी प्रोसेस, प्रोसेस शुरू हो जाएगी, कार्बोक्सिलेशन। तब बंडल शीट सेल में ऑक्सीजनेशन नहीं होगा, ऑक्सीजनेज एक्टिविटी क्या होगी बच्चों, एब्सेंट। क्यों एब्सेंट हुई? क्योंकि ऑलरेडी CO2 का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है, तो रुबिस्को CO2 के साथ बाइंड करा के C3 Cycle चला दे रही है, ना कि वो ऑक्सीजन के साथ बाइंड करा के ऑक्सीजनेज एक्टिविटी कराए। अगर ऑक्सीजनेज एक्टिविटी ही नहीं हो रही है बंडल शीट सेल में तो फोटो रेस्पिरेशन भी नहीं चलेगी। This is the reason why do we say that C4 में फोटो रेस्पिरेशन नहीं होती है बच्चों। क्यों नहीं होती है, ये रीजन है। क्यों? देखो लिखा हुआ है एनसीईआरटी ने, क्यों नहीं होती, because they have a mechanism. वो कौन सी मैकेनिज्म है, यहां लिख देते हैं किस मैकेनिज्म की ये बात कर रहे हैं। सी फोर एसिड्स डीकार्बोक्सिलेशन में जा रहा है, सी फोर एसिड्स क्या जा रहा है बच्चों, डीकार्बोक्सिलेशन में जा रहा है, क्या बनाने के लिए, सी थ्री एसिड्स बनाने के लिए। डीकार्बोक्सिलेशन से CO2 मिल रहा है कहां पर, बंडल शीट सेल में, जिसकी वजह से रुबिस्को सिर्फ इस कार्बन डाइऑक्साइड के साथ बाइंड करके सी थ्री Cycle चला रहा है, ना कि फोटो रेस्पिरेशन। ठीक है, ये एनसीईआरटी कहना चाहती है। देखो दिस टेक्स प्लेस, ये मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। This takes place when the C four acid from the mesophyll cell is broken down in the bundle sheath cell to release carbon dioxide. यही पढ़ा है। This results in increasing the intracellular concentration. ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
जो CO2 की कंसंट्रेशन बंडल शीथ सेल के अंदर बन रही है, जो CO2 की कंसंट्रेशन बंडल शीथ सेल के अंदर बन रही है, इसको हम इंट्रासेलुलर बोलते हैं। This is intracellular CO2। क्यों इसको इंट्रासेलुलर CO2 बोला जा रहा है बच्चों? क्योंकि ये CO2 अंदर ही बन रहा है, ये CO2 अंदर ही बन रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो लेयर है ये इम्परवियस है, ये इम्परवियस है। दैट मींस यहां पर इससे ऑक्सीजन भी एंट्री नहीं मार सकता और CO2 भी बाहर से एंट्री नहीं मार सकता। ऑक्सीजन आ नहीं रहा, अंदर ऑक्सीजन है नहीं, इसीलिए यहां पर ऑक्सीजनेज एक्टिविटी और फोटो रेस्पिरेशन नहीं हो रही। बाहर से CO2 भी नहीं आ रहा है, जो भी CO2 आ रहा है वो सेल का ही है, इसीलिए ने एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि ये CO2 कैसा CO2 है, इंट्रासेलुलर CO2 है। तो इंट्रासेलुलर CO2 की कंसंट्रेशन बंडल शीथ सेल के अंदर बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि C4 acids का डीकार्बोक्सिलेशन होता है, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर फोटो रेस्पिरेशन नहीं चलती। अब आगे देखो एनसीईआरटी क्या लिखती है, in turn this ensures that rubisco सिर्फ किसकी तरह फंक्शन करे, कार्बोक्सिलेज एंजाइम की तरह, और ऑक्सीजनेज एक्टिविटी को बिल्कुल मिनिमाइज कर दे। Now note, now that you know that C4 plants lack photorespiration, पता चल गया, रीजन भी पता चल गया, you probably can understand why productivity and yields are better in these plants. क्योंकि फोटो रेस्पिरेशन होता नहीं, कोई फोटो रेस्पिरेटरी लॉस ही नहीं हो रहा, क्योंकि हमने पढ़ा था ना फोटो रेस्पिरेशन में कि कार्बन डाइऑक्साइड फिक्स होने की बजाय वो सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड फिक्स होने की बजाय कार्बन डाइऑक्साइड का लॉस हो जाता है फोटो रेस्पिरेशन में, बट इनमें फोटो रेस्पिरेशन होती नहीं, तो जो भी कार्बन डाइऑक्साइड होगा वो उसको यूज कर लेते हैं photosynthesis में, इसीलिए इनकी प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा अच्छी है, प्रोडक्टिविटी भी हाई है और यील्ड भी हाई है। किसकी हाई है? C4 प्लांट्स की as compare to the C3 plant, जबकि ये ज्यादा खर्चीले हैं, ये ज्यादा एनर्जी खर्च कर रहे हैं, बट फिर भी ये एफिशिएंट है as compare to the, as compare to the बच्चों C3 प्लांट्स, ठीक है। अब यार अब हम इसको थोड़ा कंपेयर कर लेते हैं, ठीक है। कंपेयर कैसे करेंगे, ये देखो हमारी एनसीईआरटी ने, एक सेकेंड बच्चों, हमारी एनसीईआरटी में एक टेबल है, टेबल तो वैसे मैं आपको होमवर्क दूंगी, ठीक है, table would be homework for you. इसमें हर प्लांट को C3 प्लांट्स और C4 प्लांट्स को कंपेयर किया हुआ है, कंपैरिजन के लिए फीचर्स भी प्रोवाइडेड हैं और आपको चूज भी यहां से करना, ऑप्शंस भी हैं, तो हमने सब कुछ पढ़ लिया है, है ना। अब उन सारे कंसेप्ट का इस्तेमाल करना है आपको और इसको फिल करना है। कोशिश करो, आपको नोट्स में आंसर्स मिलेगा, ये सारा फिलअप मिलेगा, बट पहले आप कोशिश करो, इसलिए मैं अभी लिख नहीं रही हूँ, ठीक है। थोड़ा सा डिफरेंस हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं with respect to C3 and C4। इसका छोटा वर्जन पढ़ते हैं, उस छोटे वर्जन को आप इस्तेमाल करोगे बड़े टेबल को भरने के लिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पर C3 Cycle और C4 Cycle है, ठीक है, और फीचर्स यहाँ पर लिखे हुए हैं। C3 Cycle कहाँ चलती है बच्चों? C3 Cycle चलती है C3 plants में, और हमने पढ़ा था C3 plants कहाँ पर होते हैं? टेम्परेट एरियाज में, और टेम्परेट एरियाज का टेम्परेचर कम होता है, 10 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड। C4 Cycle कहाँ पर चलती है? C4 plants में। C4 plants में होता क्या है बच्चों? C4 plants का टेम्परेचर ज्यादा होता है, क्योंकि कैसे प्लांट्स होते हैं? ट्रॉपिकल प्लांट्स होते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली टेम्परेचर जो इनका फेवरेबल है 30 से 40 डिग्री है। अच्छा एक चीज और, टेम्परेचर से एक चीज और याद आई, क्या थी वो? एक सेकेंड, ये देखो साइकिल पर आ जाओ। हमने बोला कि पायरुविक एसिड को हम रीजनरेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। किसके रीजनरेशन के लिए? पेप के रीजनरेशन के लिए। तो भैया यहाँ पर एंजाइम भी चाहिए होगी, ठीक है, जो पेप को रीजनरेट कराए। और उस रीजनरेशन वाली एंजाइम का नाम क्या होता है? उस रीजनरेशन वाली एंजाइम का नाम है पेप, पेप सिंथेज, पेप सिंथेज। ये जो पेप सिंथेटेज होती है बच्चों, ये कोल्ड पेप सिंथेज जो होती है that is cold sensitive enzyme. अगर आपको कोई बोले कि आप कोल्ड सेंसिटिव हो, इसका मतलब क्या है कि आप कोल्ड, ठंडे टेम्परेचर में बीमार पड़ जाते हो, काम नहीं कर पाते अच्छे से, है ना। अगर मैं इस एंजाइम को बोल रही हूं ये कोल्ड सेंसिटिव है, that means ये भी फंक्शन नहीं कर पाती लो टेम्परेचर पर। And this is the reason कि ये जो साइकिल है ये ठंडे टेम्परेचर वाले प्लांट्स पर नहीं मिलती है। ये कहां पर मिलती है? जिनका टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है। और बहुत ज्यादा वाले टेम्परेचर को हम क्या बोलते हैं बच्चों? बहुत ज्यादा वाले टेम्परेचर को क्या बोलते हैं हम? ट्रॉपिकल प्लांट्स बोलते हैं। इसीलिए देखो हमने लिखा हुआ है कि C4 Cycle कहाँ चलती है? C4 plants में। C4 plants में टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, टॉलरेंस लेवल ज्यादा होता है, और ऐसे प्लांट्स को हम क्या बोलते हैं? ट्रॉपिकल प्लांट्स। इसीलिए जो इनका फेवरेबल टेम्परेचर है बच्चों वो भी बहुत ज्यादा है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि C3 plants में, ध्यान से सुनना, C3 plants में सिर्फ कौन सी साइकिल चलती है? C3 Cycle चलती है। C4 Cycle, C4 Cycle नहीं चलती। क्यों? क्योंकि C4 Cycle को चलाने के लिए तुम्हें टेम्परेचर क्या देना पड़ेगा? ज्यादा, हाई टेम्परेचर। क्यों देना पड़ेगा? क्योंकि वहां पर एक एंजाइम है पेप सिंथेटेज, वो सिर्फ और सिर्फ हाई टेम्परेचर पे रह सकती है, लो टेम्परेचर पे सरवाइव नहीं कर पाएगी। और ये प्लांट मिलते ही कहां पर हैं बच्चों? ये प्लांट मिलते ही लो टेम्परेचर वाले एरिया में है, ठीक है, तो लो टेम्परेचर पर क्या C4 Cycle रन कर सकता है? नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि इसमें जो ये एंजाइम है ये लो टेम्परेचर पे खराब हो जाती है। इन सब रीजन की वजह से हमने C3 प्लांट्स में सिर्फ C3 Cycle की प्रेजेंस देखी थी, इस वाले साइकिल की प्रेजेंस नहीं देखी थी। ठीक है, जबकि C4 प्लांट में दोनों चलता है, C3 भी प्रेजेंट होता है और C4 भी प्रेजेंट होता है। क्लियर हो गया बच्चों? ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट हम हाँ ट्रांस एनाटॉमी पढ़ते हैं। ट्रांस एनाटॉमी सिर्फ और सिर्फ कहाँ होता है बच्चों? C4 में, यहाँ पर एब्सेंट होता है। और ट्रांस एनाटॉमी क्या होता है हमने देख रखा है, जब properly bundle sheath cell concentric arrangement में वैस्कुलर बंडल्स को अराउंड अरेंज कर सॉरी सराउंड करके रखे। यहाँ पर फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट कौन होता है? तीन कार्बन का, जिसका नाम है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। यहाँ पर कौन होता है? ऑक्सालो एसिटिक एसिड। पहला कार्बन तीन कार्बन का है, इसलिए साइकिल को C3 और इसको क्या बोल रहे हैं? C4। और ऐसे प्लांट्स को हम C4 प्लांट्स बोलते हैं, ऐसे प्लांट्स को हम C3 प्लांट्स बोलते हैं। यहाँ पर जो कार्बन डाइऑक्साइड फिक्स हुआ ये सिर्फ और सिर्फ मीजोफिल सेल में होता है। यहाँ पर फिक्सेशन दोनों जगह हो रही है, मीजोफिल में भी और बंडल शीथ सेल में भी। डिफरेंस क्या है? मीजोफिल सेल में प्राइमरी कार्बोक्सिलेशन होती है, बंडल शीथ सेल में सेकेंडरी कार्बोक्सिलेशन होती है। ठीक है, यहाँ पर CO2 एक्सेप्टर कौन है? पांच कार्बन का आरयूबीपी। यहां पर कौन है? तीन कार्बन का फॉस्फोइनॉल पायरुवेट। यहां पर जो एंजाइम है कार्बोक्सिलेशन की वो सिर्फ और सिर्फ रुबिस्को है। यहां पर दो एंजाइम है, ये वाली एंजाइम मीजोफिल सेल में प्रेजेंट है, ध्यान से सुनना बच्चों, ये वाली एंजाइम मीजोफिल सेल में प्रेजेंट है और क्या करा रही है? प्राइमरी कार्बोक्सिलेशन। जबकि ये वाली एंजाइम कहां पे प्रेजेंट है? बंडल शीथ सेल में, और क्या करा रही है? सेकेंडरी कार्बोक्सिलेशन। ठीक है, डिफरेंस देखते जाओ। फोटो रेस्पिरेशन यहां पर प्रेजेंट होती है, यहां पर एब्सेंट होती है। Why? Because they have carbon concentrating mechanism, they have carbon concentrating mechanism, जो मैकेनिज्म अभी एनसीईआरटी में डिस्कस किया था। और इस मैकेनिज्म के through it result in increased CO2 concentration, increased CO2 concentration near Rubisco। क्योंकि यार रुबिस्को के साथ प्रॉब्लम है ना, रुबिस्को के साथ प्रॉब्लम क्या है? ये ऑक्सीजन के साथ भी बाइंड कर सकती है, CO2 के साथ भी बाइंड कर सकती है। C3 प्लांट्स में क्योंकि मेन एंजाइम ही यहाँ पर रुबिस्को है, तो कंसंट्रेशन रुबिस्को के अराउंड जिसका ज्यादा होगा वो उसके साथ पकड़ के बाइंड कर जाएगी। अगर CO2 के साथ बाइंड कर गई तो C3 Cycle चलने लगता है, अगर ऑक्सीजन के साथ बाइंड कर जाए फोटो रेस्पिरेशन चलने लगता है। वहां पर मेन एंजाइम ही वही है, बट यहाँ पर दो एंजाइम्स है।
और जो पहली एंजाइम है वो पेपकेज है। पेपकेज के साथ प्रॉब्लम नहीं है, पेपकेज सिर्फ CO2 को ही खींचती है, चाहे कम हो चाहे ज्यादा हो, CO2 चाहे कम हो चाहे ज्यादा हो, खींचेगी CO2 को ही, O2 को खींचेगी नहीं कभी। बट रुबिस्को के साथ प्रॉब्लम है, रुबिस्को कहां पर है? बंडल शीट सेल में। तो उसका भी एक सोल्यूशन है। क्या सोल्यूशन है? उसके अराउंड CO2 का कंसंट्रेशन ज्यादा कर दो, O2 रखो ही ना, तो बाय डिफॉल्ट वो क्या करेगा? बाय डिफॉल्ट सिर्फ और सिर्फ CO2 को ही खींचेगा, तो फोटो रेस्पिरेशन चलेगी ही नहीं। अब प्रोडक्टिविटी के रिस्पेक्ट में ये लो होती है क्योंकि यहाँ पर फोटो रेस्पिरेशन होता है, और यहाँ पर प्रोडक्टिविटी हाई होती है बिकॉज यहाँ पर फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता है। तो हमने दोनों को कंपेयर कर लिया बच्चों, मेजर मेजर डिफरेंसेस हमने यहाँ पर कवर कर लिए हैं, ठीक है। अब जो डिफरेंसेस आपके एनसीईआरटी ने दिया हुआ है उस बड़े टेबल को भरना है इस छोटे से टेबल का इस्तेमाल करते करके, ठीक है। एक चीज और बच्चों, एक चीज और हम बोल रहे हैं, कल हमने एक कंडीशन पढ़ी थी ना कि फोटो रेस्पिरेशन होने के लिए लाइट इंटेंसिटी ज्यादा चाहिए। देखो सी फोर में, सी फोर प्लांट जहां मिलते हैं वहां पर टेम्परेचर ज्यादा है, तो ऑब्वियसली लाइट इंटेंसिटी भी ज्यादा होगी। इतने लाइट, हाई लाइट इंटेंसिटी में होने के बावजूद ये फोटो रेस्पिरेशन नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते हैं? इसी रीजन की वजह से। They are so strong enough that high light intensity में होने के बावजूद they can not perform the photo respiration. Why? Because of this mechanism, ठीक है। तो एक, अ, स्लाइड पर एक और बात लिखी थी बच्चों, उसको भी डिस्कस करते हैं। वो कौन सी बात थी, एक सेकेंड, अ, जहां पर हमने दो सेल्स के बारे में डिस्कस किया था ना, यस। तो यहाँ पर हमने लिखा था, ये एनसीईआरटी की स्टेटमेंट है कि जो सी फोर प्लांट्स होते हैं वो हाई टेम्परेचर को टॉलरेट कर सकते हैं, बिल्कुल, तभी ऐसे प्लांट को हम ट्रॉपिकल प्लांट्स बोलते हैं। एक और एनसीईआरटी में लाइन नहीं है, बट इंपॉर्टेंट है, that is they respond to high salinity. High salinity में हर कोई प्लांट नहीं रह सकता यार, क्योंकि यार थोड़ा सा अगर ट्रांसपोर्ट याद होगा, नहीं याद है तो एक छोटा सा चीज बताते हैं। ये सॉइल है, है ना, ध्यान से सुनना यार, थोड़ा ट्रांसपोर्ट वाला कंसेप्ट भी है बट समझने की कोशिश करते हैं। ये सॉइल है, यहाँ पर ये रूट की जड़, मतलब रूट है, प्लांट की जड़ है, है ना, और ये एक पौधा है। ये पौधा कैसा है? ये एक सी फोर प्लांट है। कैसा प्लांट है बच्चों? ये एक सी फोर प्लांट है। हर प्लांट हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन में रहे ये संभव नहीं है, बट सी फोर रह सकता है। इस सॉइल में जो सॉल्ट का कंसंट्रेशन है, जो सॉल्ट का कंसंट्रेशन है वो बहुत ज्यादा है। सॉल्ट क्या है बच्चों? सोल्यूट है। दैट मीन्स सोल्यूट का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है सॉइल में, है ना। तो होता क्या है यार, जब सोल्यूट का कंसंट्रेशन ज्यादा हो, है ना, ऐसे, ऐसे चीज को क्या बोलते हैं बच्चों? हाइपरटोनिक। ध्यान से सुनना, जब ट्रांसपोर्ट पढ़ोगे तो और क्लियर हो जाएगा। इसको क्या बोलते हैं? हाइपरटोनिक।
मतलब सॉइल हमारा कैसा है? हाइपरटोनिक। हाई जैसे बोलते हैं ना हाइपर टेंशन हो गया, टेंशन ज्यादा हो जाए तो हाइपर टेंशन। तो हाइपर वर्ड कहाँ से रिलेट करते हैं? हाइपर वर्ड का मतलब होता है ज्यादा। क्या होता है? ज्यादा। तो यहाँ पर किसके ज्यादा की बात कर रहे हैं, किसके कंसेंट्रेशन के ज्यादा की बात कर रहे हैं? सॉल्ट के कंसेंट्रेशन की। ये जितने भी टर्म्स होते हैं ना, हाइपर हाइपो, ये सब रिलेटिव टर्म्स होते हैं, कंपैरेटिव टर्म्स होते हैं। जैसे आपके मार्क्स भले ही 9 आए हो, ten out, nine out of ten, but किसी फ्रेंड के 9.5, 9.75 भी आए ना, तो पेरेंट्स क्या बोलते हैं, उसके ज्यादा अच्छे हैं। कंपेयर कर रही हूँ यार, दिल पे मत लेना, ठीक है यार, खुद लगता है उसके ज्यादा है, तुम्हारे खुद भी ज्यादा है, बट तुम कंपेयर करते हो, नहीं यार उसके ज्यादा है, है ना। सिमिलरली सॉइल हाइपरटोनिक है तो रूट क्या है बच्चों, रूट की सेल्स क्या है, कंपेयर करो, रूट की सेल्स हाइपोटोनिक है, हाइपोटोनिक, ठीक है। तो जब आप ट्रांसपोर्ट पढ़ोगे ना तो वहां पर एक कंसेप्ट पढ़ते हो। क्या कंसेप्ट पढ़ते हो बच्चों? ऑस्मोसिस का। तो ऑस्मोसिस में या तो नॉर्मल भी पढ़ा होगा बच्चों, ऑस्मोसिस में क्या होता है, पानी की मूवमेंट होती है। कहां से कहां पर पानी की मूवमेंट होती है? हाई कंसंट्रेशन, जहां पर पानी का कंसंट्रेशन ज्यादा है उधर से किधर की तरफ चली जाएगी, लो कंसंट्रेशन की तरफ। क्योंकि ऑस्मोसिस क्या है, ऑस्मोसिस एक स्पेशल टाइप ऑफ डिफ्यूजन है, है ना। और डिफ्यूजन में आपको पता है मूवमेंट होती है हाई टू लो, तो यहां पर भी मूवमेंट हो रही है हाई टू लो, है ना। जहां पर पानी ज्यादा होता है यार, ऐसे सॉल्यूशन को हम क्या बोलते हैं, डाइल्यूट सॉल्यूशन। जहां पर पानी कम होता है with respect to the solute, तो हम ऐसे सॉल्यूशन को क्या बोलते हैं यार, कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन, ठीक है। तो हम ये नहीं बोल सकते कि ऑस्मोसिस होती है डाइल्यूट से कंसंट्रेटेड की तरफ, बोलते हैं ना। अच्छा, एक और चीज, एक और कंसेप्ट पढ़ते हैं हम ट्रांसपोर्ट में। डाइल्यूट सॉल्यूशन को थोड़ा और अच्छा टर्म देना चाहें, मतलब पानी ज्यादा है, पानी ज्यादा का मतलब सॉल्यूट कम है, तो ऐसे सॉल्यूशन को हम बोलते हैं हाइपोटोनिक। क्या बोलते हैं? हाइपोटोनिक। और यहां पर इस सॉल्यूशन को क्या बोलेंगे? हाइपरटोनिक। तो हम ऑस्मोसिस को एक और तरीके से डिफाइन कर सकते हैं कि ऑस्मोसिस कहां से कहां हो रही है, hyper to, sorry, hypo to hypertonic. तो तीनों कंडीशन में हमने समझ लिया कि ऑस्मोसिस की डायरेक्शन कहां होगी, ज्यादा पानी से कम पानी की तरफ, डाइल्यूट सॉल्यूशन से कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन की तरफ, हाइपोटोनिक से हाइपरटोनिक की तरफ, ठीक है। अब सुनो, यहां पर हमने देखा रूट सेल्स हाइपोटोनिक है, सॉइल हमारा हाइपरटोनिक है, दैट मींस पानी बाहर निकलना शुरू हो जाता है ऐसे कंडीशन में।
भैया प्लांट को ग्रो कराने के लिए पानी चाहिए, बट यहाँ पर सलाइन सॉइल है। कैसा सॉइल है ये? सॉइल कैसा है बच्चों? Saline soil. क्यों सलाइन सॉइल बोल रहे हैं? क्योंकि इस सॉइल में सॉल्ट का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है। तो सलाइन सॉइल में क्या होता है, रूट से पानी निकलना शुरू हो जाता है इंस्टेड ऑफ एब्जॉर्प्शन। तो ये प्लांट के लिए अच्छा नहीं होता, प्लांट ऐसे में सरवाइव नहीं कर सकता। बट हमारे सी फोर प्लांट जो है ना बच्चों, ये ऐसे कंडीशन में भी सरवाइव कर जाते हैं। दैट मीन्स ये पानी को अपने रूट से निकलने नहीं देते होंगे। और क्यों नहीं देते हैं? क्योंकि ये अपने रूट के सेल में, ये अपने रूट के सेल में ऑर्गेनिक एसिड्स को भर लेते हैं। कौन से ऑर्गेनिक एसिड्स को एक्यूमुलेट कर लेते हैं? कौन से ऑर्गेनिक एसिड को एक्यूमुलेट कर लेते हैं बच्चों? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, मैलिक एसिड या एस्पार्टिक एसिड। अब तुम सोच रहे होगे कि मैम ये कहाँ से आया, क्योंकि ये तो photosynthesis के दौरान बना था। कोई बात नहीं बच्चों, photosynthesis कहाँ चलती है? Photosynthesis लीफ में चलती है ना। तो लीफ में जब photosynthesis चली होगी सी फोर प्लांट्स में, तो उसका रिजल्ट उनको ये एसिड्स तो मिले ही होंगे ना, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, मैलिक एसिड और एस्पार्टिक एसिड। तो इन सबको ट्रांसपोर्ट करा दिया गया कहाँ से कहाँ? लीफ से रूट में, ठीक है। और ट्रांसपोर्ट जब हुए तो ये रूट में क्या आ गया? ये ऑर्गेनिक एसिड्स आ गए। और इसी ऑर्गेनिक एसिड के एक्यूमुलेशन से जो सी फोर प्लांट्स होते हैं, they can easily tolerate salinity. नहीं तो हर प्लांट के बस का नहीं है कि ये सैलिनिटी को बर्दाश्त कर पाए, सैलिनिटी को बर्दाश्त कर पाए, है ना। क्यों नहीं बर्दाश्त कर पाता बच्चों, ये हमने ऑलरेडी देख लिया with respect to the all transport वाला रीजन, ठीक है। ये टॉपिक तुम एक चैप्टर में पढ़ते हो ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स, बट थोड़ा सा यहाँ पर बताना पड़ा बच्चों, क्योंकि हमने यहाँ पर ये शब्द का इस्तेमाल किया है। So this was all about the different C four mechanism जो हमारे किसमें चलती है बच्चों, सी फोर प्लांट्स में चलती है। अब थोड़ा आ जाते हैं यार, थोड़ा सा क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है, आओ क्वेश्चन कर लेते हैं। Identify the reaction for which the C four plants require some extra ATP molecule in comparison to C three plants. देखो जब सी फोर प्लांट्स चलता है बच्चों, जब सी फोर प्लांट चलता है तो उसमें सी फोर साइकिल भी होती है और सी थ्री साइकिल भी चलती है। ध्यान से सुनना, जो C3 plants होता है, अभी हमने डिस्कस किया था, वहां पर सिर्फ C3 Cycle चलती है, वहां पर C4 Cycle नहीं चल सकती। क्यों नहीं चल सकती? वो उस एंजाइम की वजह से, क्योंकि उसको ठंडे से प्रॉब्लम है, वो हमने डिस्कस कर लिया था। तो इसमें पूछ रहा है कि एक्स्ट्रा एटीपी किस जगह पर इस्तेमाल हुई है। देखो जब C3 इसमें चला, C3 इसमें चला, तो दोनों में एटीपी एनर्जी खर्च एक ही बराबर है। जब C4 चला था, C4 चला था बच्चों, तो यहां पर याद करो रीजनरेशन में, किसके रीजनरेशन में, रीजनरेशन ऑफ पेप में दो एटीपी खर्च हुए थे, और यही दो एटीपी डिफरेंस क्रिएट कर रहे थे, यही दो एटीपी डिफरेंस क्रिएट कर रहे थे। मैं आपको इससे भी दिखा सकती हूँ, एक सेकेंड, जैसे सेकेंड बच्चों, ये देखो, अगर तुम एक CO2 के रिस्पेक्ट में याद करो तो एक CO2 के रिस्पेक्ट में C3 में तीन एटीपी था, बट यहाँ पर पांच एटीपी है, दो एटीपी का डिफरेंस आया है। वो दो एटीपी का डिफरेंस कहाँ आया है? वो दो एटीपी का डिफरेंस यही रीजनरेशन वाले प्रोसेस में आया है। तो देख लेते हैं यार ऑप्शन हमारे पास क्या अवेलेबल है, क्वेश्चन तो हमने समझ लिया है, ठीक है। Conversion of PEP to OA नहीं, conversion of pyruvate to PEP yes, pyruvate का मतलब पायरुविक एसिड, इसी प्रोसेस में एनर्जी खर्च हुई है एक्स्ट्रा, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट बच्चों, फोटो रेस्पिरेशन में CO2 कहाँ रिलीज होता है? तो हमने पिछले lecture में कवर किया था ना कि माइटोकॉन्ड्रिया में वो CO2 release होता है, मैंने बताया भी था बच्चों, एक क्वेश्चन पूछते हैं। नेक्स्ट है carbon concentrating steps are found in. अभी मैंने आपको बताया बच्चों कार्बन कंसंट्रेटिंग मैकेनिज्म कहां पर मिलता है? C4 plants में मिलता है। कहां पर मिलता है? C4 plants में मिलता है। तो राइस C4 है नहीं, कल मैंने आपको बताया था C3 है। शुगर केन C4 है, वीट क्या है? C3 है, टोमेटो क्या है? C3 है। कल के lecture में एग्जाम्पल जब लिखा था तो लिख लिया था कि वहां पर ये सारे C3 हैं, तो कहां पर मिलेगा? शुगर केन में मिलेगा, ठीक है। Next, Kranz anatomy is concerned with. Kranz anatomy किसके लिए है बच्चों? क्रांज एनाटॉमी है कि जब उसकी एक प्रॉपर अरेंजमेंट होती है, bundle sheath cell vascular bundle को अराउंड, अ, सराउंड करके रखते हैं। यस, देखो presence of distinct bundle sheaths surrounded by concentric ring of mesophyll cells, this is right. अब तुम सोच रहे हो कि मैम डाइमॉर्फिक क्लोरोप्लास्ट भी तो सही है, dimorphic chloroplast with respect to C4 plant सही है। क्वेश्चन पूछा है with respect to Kranz anatomy, तो हम ऑप्शन नंबर बी मार्क करेंगे, ठीक है। फिर क्या दिया हुआ है कि C4 plants में mesophyll cell and bundle sheath cells are specialised to perform respectively. तो C4 plants में मीसोफिल सेल है बच्चों, तो हमें पता है मीसोफिल सेल में क्लोरोप्लास्ट होगा तो वो तुम्हारा लाइट रिएक्शन भी करा सकता है, और बंडल शीथ सेल में, अ, डार्क रिएक्शन हो सकता है, तो ये वाला ऑप्शन हो जाएगा। Dark and light reaction, light and photo respiration तो नहीं हो सकता, ठीक है। और C4 plants में बच्चों फोटो रेस्पिरेशन मीसोफिल सेल में वैसे भी नहीं हो सकता क्योंकि मीसोफिल सेल में पेप्केज एंजाइम है।
ठीक है, फोटो रेस्पिरेशन किसके लिए होता है? रुबिस्को के लिए। रुबिस्को कहाँ पे प्रेजेंट होती है? बंडल शीथ सेल में प्रेजेंट होती है। ठीक है, और मीजोफिल सेल में बच्चों ग्रैना वाला क्लोरोप्लास्ट है, तो इसके ग्रैना में लाइट चल सकती है और स्ट्रोमा में डार्क रिएक्शन चल सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने वो लिख दिया। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है agranal chloroplast are found in. तो मैंने आपको पढ़ाया हुआ है बच्चों, ए ग्रैनल कहाँ पर मिलता है? ए ग्रैनल मिलता है bundle sheath cell, bundle sheath cell of C four plants. तो देख लो बंडल शीथ सेल कहाँ है, बंडल शीथ से एक सेल यहाँ पर है और बंडल शीथ सेल एक यहाँ पर है। ठीक है, तो हमने पढ़ा हुआ है शुगर केन एक सी फोर है, तो इसको मार्क कर दो। एग्जाम्पल्स याद होने चाहिए बच्चों, एग्जाम्पल्स याद हो गए तो फटाफट कर जाओगे। ठीक है, ये भी एक सी फोर है बट यहाँ पर मीजोफिल सेल लिखा हुआ है, मीजोफिल सेल में ग्रैनल वाला होता है, ए ग्रैनल नहीं। ठीक है, बाकी दोनों तो हमारे गलत ही दिए हुए हैं। Next, find odd one with respect to double carboxylation. हमने पढ़ा ना बच्चों, डबल कार्बोक्सिलेशन कहाँ चलती है? सी फोर प्लांट्स में चलती है। कहाँ पर चलती है? सी फोर प्लांट्स में चलती है। जिया मेज, मेज का साइंटिफिक नेम है तो ये सी फोर है। शुगर केन लिखा हुआ है, सी फोर है। पाइजम सटाइवम पी है, अभी हमने पढ़ा पी क्या होता है बच्चों, सी थ्री होता है। शोरगम सी फोर होता है। तो इन सब में सी फोर है तो सब में डीकार्बोक्सिलेशन चलेगा एक्सेप्ट पाइजम सटाइवम। यही इसका क्या है बच्चों, ऑड वन आउट है। नेक्स्ट है सी फोर प्लांट्स में bundle sheath cell have thin walls, नहीं थिन नहीं होता, थिक होता है। They have large intercellular spaces, no there is no intercellular spaces. They are rich in PEP carboxylase, no they are rich in rubisco. They have high density of chloroplast, yes ये मैंने आपको शुरू में बता दिया था कि number of chloroplast is high, तभी ये ज्यादा एफिशिएंट होते हैं। सी फोर प्लांट्स लेस एफिशिएंट होते हैं लो टेम्परेचर पर। क्यों लेस एफिशिएंट होते हैं बच्चों लो टेम्परेचर पर? क्योंकि इनके पास जो एंजाइम होती है पेप सिंथेटेज, वो क्या कराती है, रीजनरेशन कराती है पेप का, जो कि जरूरी प्रोसेस है। बट ये एंजाइम कोल्ड सेंसिटिव होती है और for this reason only C four plants हमेशा हाई टेम्परेचर पे मिलते हैं, ट्रॉपिकल एरियाज में मिलते हैं। अब देखो आंसर कहाँ पर है, यस uh, देखो cold sensitivity of PEP synthetase enzyme, ठीक है, इसीलिए लो टेम्परेचर पर नहीं मिलते हैं। तो एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगी बच्चों, जब हम शुरुआत में कंपेयर कर रहे थे, जब हम शुरुआत में कंपेयर कर रहे थे सी थ्री को, जब मैंने आपको रिवाइज कराया था, तो मैंने बोला था ये ऑल प्लांट्स में चलता है क्योंकि ये बेसिक पाथवे है। तो ऑल प्लांट्स में दैट मीन्स ये सी थ्री प्लांट्स में भी चलेगा, है ना, एज वेल एज ये सी फोर प्लांट्स में भी चलेगा। पढ़ लिया था ना अभी हमने पूरा पाथवे। अगर कौन सा सेल होगा, मीजोफिल। अगर सी थ्री प्लांट्स है तो C3 Cycle कहाँ चल रही है, मीजोफिल सेल में। अगर सी फोर प्लांट है तो उसमें कहाँ पर चल रही होगी बच्चों, बंडल शीथ सेल में। ये ऐड करवा रही हूँ एक पॉइंट, ये पहले ऐड नहीं करवाया क्योंकि आप समझ नहीं पाते। क्लियर हो गया? So this was all about the C4 cycle बच्चों, और उससे रिलेटेड हमने कंपैरिजंस भी कर लिए हैं। नेक्स्ट जब हम मिलेंगे नेक्स्ट lecture में, तब हम बात करेंगे लास्ट टॉपिक की, that is factors affecting photosynthesis बच्चों, और कुछ एक्स्ट्रा बातें बताएँगे अपार्ट फ्रॉम एनसीईआरटी, जिसमें आ जाएगा आपका कैम पाथवे, और एक हम पढ़ेंगे red drop effect which is not in the NCERT but recently कुछ पाँच छह साल पहले उस पर क्वेश्चन भी आया है, और कैम पाथवे पे भी कुछ पुराने क्वेश्चंस हैं, ठीक है, तो उस पर डिस्कस करेंगे बच्चों। यहाँ तक एनसीईआरटी पर के, पढ़ के आना है, होमवर्क जो दिया है टेबल कंप्लीट करने का उसको भी करना है, ठीक है। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट lecture में, तब तक के लिए bye bye and take care.